सभी सब्जेक्ट को अगर एक एक करके देखेंगे तो जो सबसे अधिक क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी है वो है मैथ और रीजनिंग से, जहां लगभग 35 से 40 क्वेश्चन जो है 120 में रह सकता है।
आपकी किताबें भी जो हैं प्रभात पब्लिकेशन के माध्यम से जो लोगों तक पहुंच रही हैं, ऑनलाइन भी लोग लेते हैं, उसमें भी कई सारे सेट्स पहले से तैयार किए गए हैं
हाँ, ऑलरेडी चूँकि 20 सेट्स का एक से पाँच के लिए हमने किया भी है, जिसमें आपको लगता है कि आप वीक हैं उस सब्जेक्ट को ज़्यादा फोकस करिए, और जो आपका स्ट्रांग है उसको और स्ट्रांग करिए, क्योंकि उसमें आप गलत नहीं कर सकते हैं, जी बिल्कुल।
ताकि उसमें सारे सवाल के जवाब आप देकर आए।
एनसीईआरटी बेस्ड भी हमारी प्रभात पब्लिकेशन से बुक जो पहले से सिविल सर्विसेज के लिए चलती है, उसमें काफ़ी अच्छा अच्छी से व्याख्या की गई, एक्सप्लेनेशन काफ़ी अच्छी है।
एक्सप्लेन किया गया है।
एक्सप्लेनेशन इतनी अच्छी है कि पूरी की पूरी एनसीईआरटी को बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट उठा लिया गया है। तो
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। BPSC के माध्यम से शिक्षकों की भर्ती होनी है, शिक्षकों के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं, एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, फॉर्म भी भरे जा चुके हैं और अब परीक्षा होनी है। हमारे साथ बिहार के चर्चित IAS डॉक्टर Ranjit Singh ji हैं, जो कि शिक्षा का दान भी देते हैं। मिशन 50 IAS कोचिंग सेंटर है जहां पढ़ाते भी हैं। कई सारे लोग आपसे जुड़े हुए हैं, कई ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन माध्यम से ही आपकी सलाह सुनकर, आपकी बातें सुनकर आप तैयारी कर रहे हैं।
जी जी बिल्कुल।
आप ये बताइए, आप तो सही, सही में समय कम है। कल भी आपने जब कहा कि 10 जो शीट्स हैं, 10 जो सेट है उसे रोज़ पढ़ना होगा, तो कमेंट्स में काफ़ी लोगों ने कहा कि 10 सेट काफ़ी मेहनत है।
<laughs> एक्चुअली मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि एक महीना का समय आपके पास बचा हुआ है और कम से कम आठ से दस घंटा यदि आपके पास क्षमता है और याद कर पाते हैं तो बारह बारह घंटा भी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पढ़ना अधिक से अधिक पड़ेगा और रिवीजन भी करना है।
हम्म,
सेट का मतलब यह नहीं था कि आप पूरा का पूरा जो है दो दो घंटे के हिसाब से देखेंगे, दस का मतलब बीस घंटा की डिमांड होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। सेट का मतलब मेरा यह था कि छोटे छोटे जो सेट होते हैं जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं, फोर्टी क्वेश्चंस होते हैं, उसके हिसाब से आप उसके हिसाब से करते जाए, चैप्टर के हिसाब से सेट।
हम्म,
यानी कि अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो पहले सोशियो रिलीजियस मूवमेंट अगर पढ़ रहे हैं, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, तो उसमें आपको सेट देख लेना है कि राजा राम मोहन राय, विवेकानंद से हमें अगर फोर्टी क्वेश्चन है तो उसको हम पहले एक बार एक सेट कर ले, फिर उसके बाद दयानंद सरस्वती से कर ले, या फिर दो, जो दो दूसरे रिफॉर्मर रहे उनके हिसाब से कर ले। तो मेरा ये फोकस था कि आप सेट उसके हिसाब से, सेट नहीं कि आप वन ट्वेंटी या फोर्टी क्वेश्चन का जो सेट है उसके हिसाब से तो आप मुश्किल है, उसके हिसाब से देखें तो एटलीस्ट दो दो सेट जो है फुल लेंथ टेस्ट की बात करें तो दो टेस्ट करना चाहिए।
हम्म। दो सेट तो रोज़ कंप्लीट करना ही चाहिए।
जी बिल्कुल।
आपकी किताबें भी जो हैं प्रभात पब्लिकेशन के माध्यम से जो लोगों तक पहुंच रही हैं, ऑनलाइन भी लोग लेते हैं, उसमें भी कई सारे सेट्स पहले से तैयार किए गए हैं,
हाँ, ऑलरेडी चूँकि ट्वेंटी सेट्स का एक से पाँच के लिए हमने किया भी है, और जो माध्यमिक उच्च माध्यमिक सब्जेक्ट है उसमें भी ट्वेंटी सेट्स का बना हुआ है, उसको दो से तीन बार कम से कम बनाइए। अगर उस सेट को
क्योंकि तीन सेक्शन है ना, प्राइमरी, फिर माध्यमिक, उच्च माध्यमिक,
उच्च माध्यमिक, यस, तीनों सेट के लिए, तीनों ही कैटेगरी के लिए अलग अलग प्रैक्टिस सेट प्रभात प्रकाशन से है, तो उससे आप कर सकते हैं और आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो उसके हिसाब से देखें तो एक एक सेट करिए। और एनसीईआरटी बेस्ड भी हमारी प्रभात पब्लिकेशन से बुक जो पहले से सिविल सर्विसेज के लिए चलती है, उसमें काफ़ी अच्छा अच्छी से व्याख्या की गई, एक्सप्लेनेशन काफ़ी अच्छी है।
एक्सप्लेन किया गया है।
एक्सप्लेनेशन इतनी अच्छी है कि पूरी की पूरी एनसीईआरटी को बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट उठा लिया गया है, तो वो आप काफ़ी हेल्पफुल होगा वो भी बुक।
काफ़ी हेल्पफुल होगा। हम जरा बात करते हैं इस वीडियो में Subjects पर, किन किन विषयों से कितने कितने सवाल आएंगे, ये एक महत्वपूर्ण है क्योंकि कल कई लोग कमेंट्स में पूछ रहे थे कि मैथ से कितने सवाल, फिर रीजनिंग से कितने सवाल,
देखिए BPSC का जो पैटर्न है उसके हिसाब से आप लोग जी बिल्कुल, लेकिन चूँकि एग्जाम में जो पूछा जाता है BPSC का जो पैटर्न रहा है उसमें मैथ, रीजनिंग, उसके बाद देखेंगे history, geography, polity, environment, social science, currents, सभी सब्जेक्ट को एक एक करके देखेंगे तो जो सबसे अधिक क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी है वो है मैथ और रीजनिंग से, जहां लगभग 35 से 40 क्वेश्चन जो है 120 में रह सकता है।
क्योंकि तो ये तो पहली बार है जब शिक्षकों की बहाली हो रही है और एक ही एग्जाम होना है।
मैं पहले 1 से 5 की बात कर रहा हूँ।
हम्म,
उसके बाद अगर देखेंगे ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट के तो वहाँ भी क्वेश्चन जो है अच्छी संख्या में रहेगी, वहाँ भी 30 के आसपास क्वेश्चन जो है रहेगी इन्वायरमेंट और ज्योग्राफी से।
हम्म, हम्म,
दूसरा देखते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री चूँकि BPSC में काफ़ी फेवरेट सब्जेक्ट रहा है और BPSC के लिए काफ़ी फेवरेट विषय है, वहाँ भी क्वेश्चन जो है उसकी पॉसिबिलिटी कम से कम अगर मानेंगे सिंगल सब्जेक्ट है, मॉडर्न हिस्ट्री ही केवल पूछा जाएगा तो भी 15 से 20 क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी जो है हिस्ट्री में बनती है।
हम्म, हम्म,
सोशल साइंस में अगर ज्योग्राफी या हिस्ट्री की मैंने बात पहले ही कर लिया था तो उसमें पॉलिटी और इकोनॉमिक्स का है जहाँ से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी वहाँ देखा जाएगा तो 12 से 15 क्वेश्चन की वहाँ पॉसिबिलिटी बनती है। साइंस, चूँकि साइंस सब्जेक्ट को भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं, साइंस में भी क्वेश्चन जो है वो लगभग 15 के आसपास की पॉसिबिलिटी है, उसमें भी 10-12 क्वेश्चन जो है वो बायोलॉजी से ही रहने वाला है। तो साइंस में भी क्वेश्चन जो है मैं समझ बायोलॉजी से ही अधिकतर क्वेश्चन रहेंगे।
मतलब अधिकतर क्वेश्चन बायोलॉजी से रहेगा।
करेंट का जो है वो अप एंड डाउन रहता है, लेकिन जो बिहार शिक्षक अभ्यर्थियों को मैं सलाह दूंगा कि वो कम से कम एसपीडी या फिर प्रतियोगिता दर्पण को दोनों में से कोई भी एक आप पढ़े और पिछले 12 महीने का देखेंगे तो लगभग 10 क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी जो है करेंट की रहेगी। बिहार स्पेशल को लेकर काफ़ी स्टूडेंट में वो एंजाइटी है कि बिहार स्पेशल आएगा नहीं आएगा। एक्चुअली सिलेबस में नहीं है, लेकिन चेयरमैन सर ने कहा था कि S C R T based हम क्वेश्चन पूछेंगे।
हम्म,
तो जब एस सी आर टी की बात करेंगे, जो बी टी बी सी किताब छापती है उसकी बात करेंगे तो एन सी आर टी और बी टी बी सी में यही अंतर है कि कुछ चैप्टर जो है बिहार स्पेसिफिक है, जो चैप्टर बिहार से संबंधित है उसको आप देख लेंगे तो बिहार की प्रॉब्लम, बिहार से संबंधित जो क्वेश्चन है वो हो जाएंगे। लेकिन बहुत डिटेल्स में कि 30 क्वेश्चन आ जाएगा, 20 क्वेश्चन आ जाएगा बिहार से, ऐसा नहीं होगा। क्वेश्चन जो है वो कम ही रहेगा।
लेकिन हाँ, बिहार से संबंधित सवाल तो आएंगे आएंगे,
हाँ, क्वेश्चन आएंगे, लेकिन करेंट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो बिहार से संबंधित ज़्यादातर क्वेश्चन रहेंगे।
करंट अफेयर्स वाले ज़्यादा आएंगे।
जी बिल्कुल, उसके हिसाब से रहेंगे। तो ये तो मैं बात कर रहा था।
अच्छा, कुल क्वेश्चंस कितने होंगे, कितनी संख्या है?
एक से पाँच में जो है टोटल क्वेश्चन जो है 120 है।
हम्म,
वहीं जीएस की बात करें 9, 10, 11, 12 की तो वहाँ पे 40 है, लेकिन वहाँ पे सब्जेक्ट जो है केवल 5 हो जाता है।
हम्म,
वहाँ सब्जेक्ट देखेंगे तो आपको एक तो मैथ है, मैथ से लगभग 8 से 10 क्वेश्चन पूछने की संभावना है। उसी तरह से हिस्ट्री है, वो भी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है, फ्रीडम मूवमेंट से जुड़ा हुआ, वहाँ भी 8 से 10 क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साइंस भी वो एक सब्जेक्ट रखा गया है जनरल साइंस का, वहाँ भी 8 से 10 की पॉसिबिलिटी रहेगी।
हम्म,
हाँ, फिर वहाँ पे करेंट भी एक रखा गया है, तो करेंट में फिर मैं कहूँगा करेंट के क्वेश्चन थोड़े से कम होंगे, मैथ के थोड़े से क्वेश्चन जो है वो 2-3 ज़्यादा क्वेश्चन होंगे, करेंट के क्वेश्चन जो है उसके हिसाब से कम होंगे।
तो ये टोटल था कि मैथ, ज्योग्राफी, साइंस, हिस्ट्री और करेंट्स, ये पांच सब्जेक्ट है ये, ये टोटल जो है जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, चालीस क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। लेकिन अगर मैं फोकस की बात करूँ तो एक से पाँच वाले को फोकस करना चाहिए रीजनिंग पे, मैथ पे, यानी कि सबसे अधिक मैथ पे, रीजनिंग पे, साइंस पे, ज्योग्राफी पे।
जो प्राइमरी टीचर बनना चाहता है।
हाँ, प्राइमरी टीचर के लिए, जिसमें कि मैथ का, रीजनिंग का देख सकते हैं, उसके बाद हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड साइंस, ये पांच सब्जेक्ट है जिससे कि क्वेश्चन आपका सौ प्लस आएगा। बाकी जो सोशल साइंस का करेंट है उससे कम क्वेश्चन आएंगे, तो उसके हिसाब से कि पाँच पे आपको सबसे अधिक कमांड करना पड़ेगा। उसी तरीके से देखेंगे नौ, दस, ग्यारह, बारह के जो चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे जीएस में, उसमें मैथ पे सबसे अधिक, उसमें भी आपको देखना है एडवांस मैथ जिसमें कि ट्रिग्नोमेट्री वगैरह पूछा जाएगा, अलजेब्रा पूछा जाएगा। तो वैसे में क्या है कि आपको मैथ तो देखनी ही है, मैथ, ज्योग्राफी और साइंस, यहाँ मैं बोलूँगा कि ये तीन सब्जेक्ट को कमांड करेंगे तो ऑलमोस्ट जो है वो तीस के आसपास यहीं से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो इसके हिसाब से मुझे जो लगता है, मेरी व्यक्तिगत राय है कि इसके हिसाब से क्वेश्चन का जो है पैटर्न हो सकता है, और जहाँ से अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ सबसे पहले फोकस करना चाहिए। और दो तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जिसमें आपको लगता है कि आप वीक हैं उस सब्जेक्ट को ज़्यादा फोकस करिए, और जो आपका स्ट्रांग है उसको और स्ट्रांग करिए, क्योंकि उसमें आप गलत नहीं कर सकते हैं, जी बिल्कुल, क्योंकि उसमें होता क्या है कि निगेटिव मार्किंग, अगर निगेटिव मार्किंग में अगर आप कन्फ्यूजन में हैं, आप आधा जानते हैं तो वहाँ पे आपकी पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी जो है पचास परसेंट ही रहेगी सही होने की।
ताकि उसमें सारे सवाल के जवाब आप देख रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट जानेंगे तो सौ परसेंट आपका सही होगा, और यहाँ निगेटिव मार्किंग है इसलिए हंड्रेड परसेंट आपको जान के ही जाना पड़ेगा, याद करके जाना पड़ेगा।
देखिए, तो कुल सवाल कितने आएंगे और किन किन विषयों से ज़्यादा सवाल आएंगे, किन किन सेक्शंस के लिए, अगर यानी कि हम बात करें प्राइमरी के लिए, सेकेंडरी के लिए, हायर सेकेंडरी के लिए, तो जो स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उन्हें मेहनत तो करनी होगी। दो सेट्स ज़रूर आप रोज़ प्रैक्टिस करें ताकि आगे आपका जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतर है। Practice makes a man better, ये कहा भी गया है। तो बेहतर पढ़ाई आप करें, कहाँ से कितने सवाल आएंगे, किस विषय से कितने सवाल आ सकते हैं, उसकी भी एक उम्मीद संभावनाएं हमने जानी है, कितनी उम्मीद है उस सवाल के आने की, उस विषय से उतने सवाल आने की, ये हमने जानने की कोशिश की है। आप live cities बन रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।